हेलो दोस्तों, नमस्कार, कुमार क्लासेस में आपका स्वागत है हम लोग पॉलिटी के जो इंडियन कॉंस्टिटीशन और पॉलिटी के जो पंदरा सो से दो हजार पेस्टन वाली सीरीज देख रहे थे उसको हम लोग आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं, आगे जो की बहुत ज़्यादा किसी भी कॉंपेटेटिव एक्जाम के लिए, किसी भी परतियोगी परिक्षा के लिए, खास करके BPSC, MPSI, बिहार पुलिस, इन सारे ICAR, IARI जो Indian Agriculture Research Institute का पेपर होने वाला है, साथ से आठ तारिक को, साथ तारिक, आठ तारिक और दस तारिक को, उन सभी के लिए अती महत्वपुर्ण आपको सामने दिख रहा होगा कि भारतिय राजब्योस्ता और सन्मिधान के एक से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जितने भी आपको अभ्यारती BPSC, MPSI, ICAR, इन सभी परतियों की परिक्षाओं को त्यारी करते हैं, उनको ये वीडियो आप फ्रवर्ड कीजिए, ताकि वो भी इसका लाव उठा सकें, इसका आनांद उठा सकें, तो हम लोग चलते हैं, लगभग, पूरी के पूरे 500 से उपर सवाल हम लोगों ने कर लिया है, आज हम लोग इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए, हम लोग आगे देखते हैं, सब्सक्राइज क करते हैं, प्रस्म है, एक फोर्टीएट वाला भी हम लोगों ने देख लिए तो स्टार्ट करना है, तरस्म है हमारे पास भारतिय सन्विधान में लोग सेवा आयोग का प्रावथान किया गया है तो भारतिय सन्विधान में लोग सेवा आयोग का प्रावथान अनुछेद 315 के तहद किया गया है अनुछेद 315 के तहद भारतिये लोकसेवायो का प्रवथान किया गया है। हमारी सन्मिधान के अनुछेद 315 में अनुछेद 315 में आपको लोकसेवायो का गठन का प्रवथान है। लोकसव आयोक के गठन का प्रवधान की सनुचेद में है अनुचेद 315 में अगला प्रस्ण है सनुधान की ग्यारभनी अनुचुची में पंचायती राज संस्थाओं में समीलित किये गे विस्यों की संख्या कितनी है बहुत ज़्यादा महत्तोपुर्ण सवाल सनुधान की ग्यारभनी अनुचुची में जो पंचायती राज संस्था समीलित किया गया है वो कौन से जो है अनुचुची में पंचायती राज संस्था को जो है हम लोगों ने समीलित किया है हमारे सनुधान के अनुचुची नंबर 11 में 11th schedule में हम लोगों ने क्या किया है आपको पंचायती राजव्यौस्था में शम्मिलित विसियों की संख्या कितनी है 29 है उसमें विसियों की संख्या कितनी है तो 39 है यह सब ना next question, भारतिये संग का राष्टपती किसके परामर्ज से कारे करता है, तो राष्टपती आपको मैंने पहले भी बता है कि नाम मात्र का हेड होता है, nominal हेड होता है, real हेड कौन होता है, तो real हेड होता है PM, तो वही real हेड आपको PM के सलाह पे, किसके सलाह पे आपको काम करता है, र सन्विधानिक संसोधन द्वारा ये तैय किया गया कि राष्टपती मंत्री परिशत की राय मानने के लिए बात ये होगा। सलाह या मंत्री परिशत की राय मानने के लिए बात ये है ये 42 संविधान संसोधन द्वारा इसे आपको तैय किया जाता है। लगो सन्थान कहा था आगे बढ़ते हैं। प्रस्न है जवाहरलाल नहरू के नेत्रितों में अंत्रीम सरकार का गठन कभगा तो सितंबर 1946 में। अंत्रीम सरकार का गठन कभगा था है। 1926 में आगे बढ़ते हैं। सन्विधान सभा में किस प्रांथ के परती निधी सरवाधिक थे। सन्युक्त प्रांथ के। आपको जो सन्विधान सभा में परती निधियों की संख्या सबसे ज़्यादा कहां से थी। आपको सन्युक्त प्रांथ से सभसे ज़्यादा आपको परती निधी चुन के आए थे। अब हम लोग बात करते हैं। पंचायत का चुनाओ कराने के लिए निर्ने कौन करता है। राट्जी सरकार। स्टेट गौर्डमेंट के दौरा पंचायत का चुनाओ का निर्ने लिया जाता है। आगे देखते हैं। हम लोग next slide में देखते हैं। किसने कहा है आइरलेंड के राश्टपती की तरह भारत की राश्टपती की बाफड़व। किसने कहा कि जो आयरलेंट का राष्टपती है उसकी तरह भारत का राष्टपती भी अनुछे 368 के उलंगन होने पर सन्विधान में संसोधन विधयव जो आता है उस पर अपनी स्विक्रिती नहीं दे सकता है तो दुर्गादास बासू ने कहा था कि जैसे आयरलेंट के राष्टपती के तरह भारत का राष्टपती भी जो सन्विधान में संसोधन की प्रक्रिया है जो कि अनुछे 368 में आता है उस पर संसोधन अगर कोई विधयक आता है तो उस पर स्विक्रिती नहीं दे सकता है ये क्यों है दुर्गादास बासू ने कहा था राष्टपती कितने एंगलो एंडियन सदसे को लोग सफाय मनुद्ट किया जास कर सकता है तो दो लोगों को मनुद्ट कर सकता था इसको जो है ना आपको constitutional amendment के दर द्वारा आपको 140 सन्मिधान संसोदन के द्वारा इसे खत्म कर दिया गया है ये भी आप लोग लिख लिएगा आपको सन्मिधान के द्वारा उसको खत्म कर दिया गया है तो अगर पहले कितने चुने जाते थे तो पहले तो अब नहीं चुने जाते हैं हाँ राज्जी सभा में अभी भी जो है ना बारा सदस्यों को चुना जाता है जो की विज्ञान कला के छितर में आपको उत्कृष्ट योगदान का रह जो सुप्रिम कोट का जो आपको नियाधीस होता है जो जज होता है उसकी सेवा निवरिती की आयू कितनी साल है 65 साल है जो सुप्रिम कोट का जो आपको नियाधीस होता है उसकी सेवा निवरिती की आयू कितनी है 65 साल याद कर भी जिएगा ठीक है उपराश्पती के चुना में आपको परधान मंतरी कब मतदान का अधिकारी नहीं होता है तो सिंपल सी बात इसका उतर क्या होगा जब वह संसत का सदस से नहीं होता है कभी-कभी ऐसा भी तो होता है कि जो प्यम है वह संसत का सदस से ना होते हुए भी संसत का वह सदस से नहीं है तब भी वह प्यम पतक संसथ बनना अनिवार होता है तो जब वह आपको प्येम है लेकिन तरिय नहीं है उस उस्मय वह उपराह्षर्ष पती के चुनाओं में भाग पर्धानामंत्री नहीं ले सकता है क्योंकि वह जब संथ insight का स्थै-ही नहीं है तो आपको कैसे भ्य होने सकता है और आपको मैंने ब समझ में आगया होगा मुझे जहां तक की उम्मीद है राजेपाल अपने बिवेका धिन कृतियों के अनुपालन में किसके नियंतरन के धिन कारे करता है राश्पति के नियंतरन के धिन कारे करता है राजेपाल अपने बिवेका धिन जो सक्तियां होती है वो किसके नियंतरन के धिन काम करता है तो राष्टपती के धिन करता है भारत के किस राष्टपती का चुनाव आमसहमती पर हुआ था तो आपको भारत के निलम संजीवा जो रेडी राष्पती थे उनका चुनाव आमसहमती पर हुआ था मतलब निर्विरोध चुने जाने वा क्विस्टन है कोई आपको किंद्रिय मंत्री कब लोग सभा में मतदान का अधिकारी नहीं होता है जबकि वह लोग सभा का सदस्य नहीं हो मान दिए वही चीज़ सेम चीज़ है ठान से समझेगा लोगसभा का जो है वो सदस्य है नहीं उसने मंत्री पत का सपत ले लिया लोगसभा का सदस्य ना होती हुए भी कोई भी प्यक्ति मंत्री बन सकता है लेकिन उसको 6 महिने के भीतर मंत्री बनने के बाद 6 महिने के भीतर उसको सदस्यता लोकसभा का लेना पड़ेगा और बहले मंत्री बन गया बिना लोकसभा का सदा से बने ही और उसको 6 महिने के भीतर जो है न वो अगर नहीं बन पाया लोकसभा का सदा से तो उसे जो है न मंत्री पत्स क्या देना पड़ेगा इस्तिफा देना पड़ेगा इस् सभा की सदसेदा न ले दे ठीक है सनुधान के अनुसार केंद्रिये मंत्री परिशद में अधिक्तम कितने सदसे हो सकते हैं तो सनुधान के अनुसार केंद्रिये मंत्री परिशद में अधिक्तम आपको सनुधान में इस संबंध में कोई सीमा का उलेख नहीं है इसका उतर क्या होगा सनुधान के अनुसार केंद्रिये मंत्री परशद में अधिकतम सनुधान में इसका जो है न कोई उलेख नहीं है इस सीमा का कोई उलेख नहीं है कि सनुधान सभा के अनुसार आपको केंद्रिये मंत्री परशद में अधिकतम कितन अपन साथ में लगा तेजीयगा केंदर सरकार का मंत्री होता है वो आपको रावतिके के मंत्रि यो रद्य सरकार के मंत्री व्रत परने करते हैं तो ही अगर राजी सरकार का में मंत्री में आ को परसाद परियंद अपना पद को ग्रहन करते हैं अगला क्यों से राजे में राजपल के परसाद परियंद और आपको के अंदर सरकार में राश्पती के परसाद परियंद सनिधान के अंतरकत मूल अधिकारों को लागू करवाने की जिम्यदारी किसकी है तो सनिधान के अंतरगत जो मूल अधिकार है उसको लागू करवाने की जम्यदारी आपको Supreme Court तथा High Court की है अनुछियद 226 के तहट हाइपोड जा सकते हैं, कोई दिकत है, हमने देखा कि आपको सनिधान के अंतरकात मुल अथिकार का जो है लागो करवाने का जन्मिदारिक इसको है, सुप्रिम कोड और हाइपोड को है, हमने देखा ये भी कि अनुछियद 32 के तहट हमारा मुलिक अथ अनुछियद 32 के तहट हम लोग सुप्रिम कोड जा सकते हैं, और अनुछियद 226 के तहट हाइपोड जा सकते हैं, नेक्स्ट, क्रिस्ट ये है कि मुल अधिकारों के उलंगन की स्थिती में किस अनुछियद के अंतरकर्द 32 सीधे सुप्रिम कोड में आविदन कर सकता है, का फंडामेंटल राइट को हनन किया जाता है, तो आप अनुछियद 32 का परियोग करते हुए सिधे, आप लोग कहां पे जा सकते हैं, सुप्रिम कोड जा सकते हैं, ठीक है, और अगर जो है न मौनिक अजिकार हनन किया गया है, तो अनुछियद 226 का परियोग करते हुए अगला question है नागरीकों के मुल करतब ये सन्विधान में कहां लिए गए है मतलब सन्विधान में कहां है तो आपको भाग 4A में भाग 4A में मौली करतब ये है भाग 4 में क्या है भाग 3 में तो हमने क्या पताए था सबसे पहले fundamental right fundamental right मतलब मौलिक अजिकाब अगर भाग 4 की अगर मैं बात करूँ तो भाग 4 में जो है नाम लोग भाग 4 में क्या है नीती निर्दे सकता तो है भाग 4 में क्या है नीती निर्दे सकता तो आपको DPSP कह सकते हैं या बात करूँ तो जो बात करूँ तो जो भाग 3 में जो fundamental right मौलीक अधिकार है इसको अम लोग ने अमेरिका से दिया था कहां पर या था अमेरिका से दिया था भाग 3 में मौलीक अधिकार भाग 4 में जो है नापको DPSP है और भाग 4 के ये में क्या है आपको मौली के कर्था पर है fundamental duty है, ठीक है, आगे देखते हैं, question है, किस read का साब्दिक अर्थ है, what is your authority, मतलब आपको किस साब्द, मतलब आप किस अधिकार से आप ये काम कर रहे हैं, आपका authority क्या है, तो ये what is your authority का अर्थ होता है, को वारंटो का अर्थ होता है, क्या होता है, को वारंटो का अर्थ क्या होता है, what is your authority, हमने बताया था, कि जो हमारा स्विथान है, उसमें 5 परकार के read का उलेख है, कितने परकार के read का उलेख है, 5 परकार के read का उलेख है, उसमें से एक है को वारंटो, उस को वारंटो का मतलब किस अधिकार प्रिक्षा से आवे इस पद पे हैं आगे क्वेस्टन है राज के नितिद निर्दे सक्षिधानतों के अंतरगात किस आयू तक के बच्चों के लिए सरकार का निसुल्ग तथा अनिमारे सिक्षा दिलाने का दाइद दो है तो 14 वर्ष के आयू तक के बच् को दिलाने का काई तो है मतलब जो भी भावक है उनको 14 साल तक के बच्चों को आपको फ्री एंड कंपल सरी जिटके सन दिलाने का उनको रिस्पोंसेबिलिटी है ठीक है भारत के वह राश्पती जो पूर्व में लोग सभा ध्यक्ष भी रह चुके थे तो आपको लोग सभ के स्पीकर भी रह चुके थे तो वह राश्पती कौन है नीलम संजीवा रेडी भारत की राश्पती अनुमती हेतु भेजे के किसी विध्यक पर राश्पती कब तक अपनी अनुमती देने के लिए बात है तो राश्पती की अनुमती हेतु भेजे के कोई भी विध्यक है ज अगर कोई भी जो है आपको विधेयाग है उस विधेयाग को राष्ट पती को भेजा जाता है तो उस पर अनुमती देने के लिए आपके राष्ट पती के पास समय सीमा का संविजान में कोई उलेख नहीं है आगे देखते हैं हुँ पास पैसार ग्र्शन है 26 जन्वरी-12 जन्वरी-1952 के मध्य भारत का अंतरियों राष्ट पती कौन था तो इसका उट्तर क्या है आपको रजियंद्र परसाथ ही है मैंने बोला कि 26 जन्वरी- souls50 से 12 जन्वरी 1952 के मध्य भार का अंतरिम राश्पती कौन था तो डोक्टर राजिंद पर साथ 26 जन्वरी को हमारा सन्मिधान बन के तयार हो गया था लागू कर दिया था हम लोगों बन के तो तयार हो गया था जन्वरी 1952 तक इस बीच में 50 से 52 तक लगवा है भारत का अंतरिम राश्पती की से चुना गया था आपको डॉक्टर राजिंद पर साथ ही आपको फिर से राश्पती चुन के आते हैं धन बिधिया को संसत के की सदन में जो है ना पेस की आजा सकता है अनली लोकसभा में धन बिधिया को can only be introduced in लोकसभा मैंने पहले भी बताया था कि धन बिधिया को सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में प्रस्तूत किया जा सकता है संसत के परतेक सदन की बैठक की कारे सुची में पहला भी से कौन सा होता है प्रश्नकाल जैसे ही संसत की जब बैठक होती है तो सबसे पहला भी से क्या होता है आपको संसत का जब बैठक होता है तो संसत के बैठक में आपको बैठक के टाइम सबसे पहला भी से जो होता है व वेरा नवी अनुसुची में अस्थान दिया गया उन्ति समा सन्विधान सन्सोधन के द्वारा किरल भूमी सुधार को उसको नवी अनुसुची में सामिल किया जाता है किस अनुछेद के तहत है धार्मिक ब्याई के लिए निशित धन पर कर्ण की अदाईगी से छुट परदान की गई अनुछेद 27 के तहत धार्मिक जो खर्च होता है उसके निशित धन पर टेक्स की अदाईगी से छुट परदान की गई है कि आप लिमिटेड इतना पैसा जो है ना आपको धार्मित ब्याय करते हैं इतना पैसा तक जो है आपको वो टेक्स के दाइरे से बाहर है यह अनुछेद 27 में है अगला क्वेस्टन है 1922 इस विक के आम चुनाओं के समय कितने दलों का निर्वाचाना योगद्वारा राष्ट राष्टिये दल का मानेता दिया गया था कितने दलों को राष्टिये दल का मानेता दिया गया था 14 दल राष्टिये दल का मानेता प्राव्ट हुगा था 14 दलों को आगे क्वेस्टन देखते हैं सन्विधान सभा ने प्रारूप सन्विधान पर अनुछेद वार विचार विमर्ज करना कब से प्रारम किया तो आपको सन्विधान सभा ने प्रारूप सन्विधान पर आपको अनुछेद वार एक एक अनुछेद पर विचार विमर्ज करना आपको 1948 से शुरू करता है आपको 15 नवंबर 1948 से वो आपको अनुछेदवार विचार विमश करना सुरू करता है सनुधान सभा के अंतिम दिन सभा के पतल पर सनुधान की कितनी प्रतियां रखी गई थी जिन पर सभी सदस्यों नहां स्दाक्षर किये थे तो मैं बताओं इसका उत्तर होगा सनुधान के अंतिम दिन सभा के पतल पर खातीय संधान की कितनी प्रतियां रखी गई थी जिन पर सभी सदस्यों नहां सनुधान इसका उसकार किये थे सबसे पहले राष्ट्रियापात की उद्गोसना 26 October 1962 की गई सबसे पहले आपको राष्ट्रियापात National Emergency की आपको उद्गोसना कीस अनुछेत के तहत किया जाता है पहले बता ही आप लोग तो अनुछेत 352 में क्या किया जाता है आपको National Emergency का होसना अनुछेत 306 में क्या था आपको अनुछेत 306 में आपको राष्ट्रियापात किसी भी राष्ट्रियापात है तो राष्ट्रियापात और आपको अनुछेत 307 में विदियापात जो कि आज तक भारत में एक पार्धी नहीं लगा है ठीक है भी आज तक एक बार भी नहीं लगा तो पर कि ऊथर और राष्टियापात के खोषना कप के जाती है 26 अक्टूबर 1902 को की जाती है दूसरी बार राष्टियापात के उद्भोषना कप की जाती है तो 13 दिसंबर 1901 को और तिसरी बार आपको पता ही है 25 सुन आपको 1975 को इंद्रा गांधी जब पर्धान मंत्री होती है तब ठीक है पहली बार 1922 में आपको अक्टूबर 1922 में जो है न राश्रिया पात के उद्भोसना के गई थी दूसरी बार कब 13 दिसंबर पहला बार 1922 दूसरा बार आपको 1971 और तिसरा बार 1975 आगे देखते तिन बाराश्रिया पात के खुसना हो चुकी है जब राश्र्पती द्वारा विथी आपात के उद्भोसना की जाते है तब संसर्थ द्वारा इसका अन्मोदन कितने दिनों के अंतर्गत किया जाना और तर्वyuदर आपको चुकी द्वारा देखते और तो राश्रपती बीदिया पात का द्वार विए जाते है तो क्वेंशन है कि राश्रपती बीदियां पात की उद्वारा चैब करता है कि आनुमोदन कितने दिनों के अंतरकत किया जाना चाहिए दो महिना के भीतर आपको संसद के द्वारा इसका अनुमोदन करना अनिमारे है Next question है भारतिय सन्विधान के किस अनुछेद में कहा गया है कि संग के लिए एक संसद होगी जो राष्पती और दोनों सदनों से मिलकर शंजद में कहा गया है मतलब जो हमारा सदन है ठीक है हम लोग किस की बात कर रहे हैं सदन की अगर मैं बात कर रहा हूँ भारतिय सन्विधान के किस अनुछेद में कहा गया कि जो संसक्त होगी ओ आपको कि राज्यसभा लोग सफ़ा और राश्ट-पतसि तो एक लोगों को जो है important पता दूं सवाल कि अनुछेद 79 में आपको क्या है ठीक है अनुछेद 80 क्या है और आपको अनुछेद 81 में क्या है ठीक है तो अनुछेद यहां पे अनुछेद 80 में क्या है आपको राज्य सभा अनुछेद 81 में क्या है आपको लोग सभा और आपको अनुछेद 79 में क्या है इसका ट्रीक भी है सरला क्या है सरला कोई दीकत है अनुछेद 79 में है संसद अनुछेद 79 में क्या है संसद आपको अनुछेद 80 में क्या है राज्य सभा और अनुछेद 81 में क्या है लोग सभा इंपोर्टेंट है तिनों लाइन से है याद कर दिएगा बहुत इंपोर्टेंट है अनुषिद 79 में क्या है आपको संसद अनुषिद 80 में क्या है आपको राज्य सभा और अनुषिद 81 में क्या है लोग सभा सरला ऐसे याद कर दिजे मैं इसको अगर आप लोग चाहते हैं कि अच्छे तरीके से मैं समझाओं तो मैं कहीं और यहाँ पे लिख लिख लिखा हूँ सरला ठीक है तो सफ और संसद 79 में राफ और राज्य सभा 80 में और लाफ और लोग सभा 80 में आगे देखते हैं क्यस्टन है हमारे पास किस अनुषिद के तहद सर्वच न्याले को सुप्रिम पूट को यह अधिकार दिया गया है कि सैनिक न्याले को छोड़कर हुआ भारत के अन्य किसी न्याले अत्वा न्याय मंडल के निडने के विरुद सर्वच न्याले में अपील करने के लिमती परदान करते तो यह अनुषिद 135 यह सुप्रिम पूट को मतलब अधिकार देता है कि जो सैनिक न्याले होता है जो अम्दफोर्स का न्याले होता है उसको छोड़ करके भारत के अन्य कोई भी न्यायाले हैं वो अपने निडने के विरुद सर्वच न्याले में अपील कर सकता है ठीक है तो इसका उतर क्या होगा मुश्यत 135 कि सन्विधान संसोधन के मात्यम से विवस्था की गई है कि अब राजियों को परत्यक्ष केंद्रिये करों से प्रात्पुल धनराशी का 29% हिस्सा मिलेगा तो यह आपको सन्विधान के असीमा सन्विधान संसोधन 2020 के द्वारा यह अधिनियम लागू किया जाता है धन्यवाद वीडियो अगर आप लोको पसंद आया होगा तो लाइक किजिए वीडियो को बाकि अन्य जो परिक्षार्तियों को फॉरवर्ड किजिए चैनल को सब्सक्राइब द्वाद यह थीए तन्यवाद